दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Tata Steel और L&T के साथ में टोटल में 10 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है GAIL India limited. GAIL India का जो शेयर प्राइस है वो 172 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 5.50 रुपीस का, यानी कि हर एक शेयर के ऊपर में आपको साढ़े पांच रुपए, पांच रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सिक्स्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Magh advertising and marketing limited. Magh advertising and marketing का जो शेयर प्राइस है वो 162 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock bonus and stock split दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस करके रखी हैं। Bonus अनाउंस किया गया है वन इस टू फोर के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के 4 शेयर्स हैं तो यहाँ पे आपको एक शेयर का Bonus दिया जाएगा। टोटल में जो आपके 4 स्टॉक्स हैं वो 5 स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। उसके बाद में आपको stock split दिया जाएगा वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसकी वजह से वो जो आपके 5 शेयर्स हैं टोटल में 50 यानी कि 50 स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो अगर आप इन दोनों रेशियोज को साथ में कंबाइंड कर देते हैं तो आपके पास में बेशक इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी स्टॉक्स हो, आप लोगों के हर 4 स्टॉक्स जो हैं 50 यानी कि 50 स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड इस Bonus एंड स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेकेंड ऑफ फरवरी की रहने वाली है। तो आपके पास में गिनती के सिर्फ 2 से 3 दिन ही मौजूद है अगर आपको इस कंपनी के शेयर को परचेज करना हुआ, ताकि यहाँ पे आपको इसके Bonus एंड स्प्लिट का बेनिफिट मिल पाए। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Shri Oswal seed and chemical. Shri Oswal seed and chemical का जो शेयर प्राइस है वो 51 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के 5 स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपके 5 शेयर्स हैं वो 6 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी स्टॉक्स हो, आप लोगों को हर 5 स्टॉक्स के ऊपर में एक स्टॉक का Bonus दिया जाएगा। एंड इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की रहने वाली है, यानी कि सेकेंड ऑफ फरवरी की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है केवल किरण क्लोथिंग लिमिटेड। केवल किरण क्लोथिंग का जो शेयर प्राइस है वो 752 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 2 रुपीस का। हर एक शेयर के ऊपर में आपको 2 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की रहने वाली है, यानी कि सेकेंड ऑफ फरवरी की।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है C E S C limited. C E S C का जो शेयर प्राइस है वो 132 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 4.50 रुपीस का। हर एक शेयर के ऊपर में आपको साढ़े चार रुपए यानी कि चार रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा, जो कि इसके करंट मार्केट प्राइस का ही लगभग साढ़े तीन परसेंट का डिविडेंड बन जाता है। अपने आप में ही काफी ज्यादा अच्छा डिविडेंड अनाउंस किया गया है एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो फर्स्ट ऑफ फरवरी की रहने वाली है। तो यहाँ पे आपके पास में केवल और केवल दो ही दिन मौजूद है अगर आपको इस कंपनी के शेयर को परचेज करना हुआ इसके डिविडेंड का बेनिफिट पाने के लिए। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है M R P L. M R P L का जो शेयर प्राइस है वो 174 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन रुपीस का। हर एक शेयर के ऊपर में आपको केवल एक रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेकेंड ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है सीजी पावर। सीजी पावर का जो शेयर प्राइस है वो 462 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 1.30 रुपीस का। हर एक शेयर के ऊपर में आपको एक रुपए तीस पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो फिफ्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है सोना कॉम्स लिमिटेड। सोना कॉम्स का जो शेयर प्राइस है वो 585 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 1.53 रुपीस का। हर एक शेयर के ऊपर में आपको वन रुपीस फिफ्टी थ्री पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको भी देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की रहेगी, यानी कि फिफ्थ ऑफ फरवरी की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है L N T finance holdings. L N T finance holdings का जो शेयर प्राइस है वो 168 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड यहाँ पे L N T finance holdings की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, इवन स्टॉक मार्केट के ऊपर में भी लिस्टेड है। तो इसी बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं मोतीलाल ओसवाल कितना ज्यादा वेल रिप्यूटेड एंड कितना जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, स्पेशली इंडिया के अंदर में। अब मोतीलाल ओसवाल ने जो है L N T finance holdings के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है एंड यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो टू हंड्रेड रुपीस का दिया है। तो लगभग वन सिक्सटी एट रुपीस से लेकर के टू हंड्रेड रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल एक्सपेक्ट करके चल रहा है L N T finance holdings के शेयर के अंदर में। एंड आपकी जानकारी के लिए बता दूं, मोतीलाल ओसवाल पहला ऐसा ब्रोकरेज फर्म नहीं है जो कि L&T फाइनेंस के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखा रहा है। काफी ज्यादा ब्रोकरेज फर्म्स जो है Already L&T finance holdings के शेयर के ऊपर में एक बाइंग रिकमेंडेशन अपने क्लाइंट्स को दे चुके हैं। एंड कहीं ना कहीं देखा जाए L&T ग्रुप की one of the flagship company है, आने वाले टाइम में यहाँ पे ग्रोथ अपॉर्चुनिटी आपको काफी देखने को मिलेगी। एंड शेयर का प्राइस कम होने की वजह से काफी ज्यादा रिटेल इन्वेस्टर्स भी काफी इजीली इसके अंदर में और काफी हेवीली इसके अंदर में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो जरूर से आपको L&T फाइनेंस होल्डिंग्स के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखनी चाहिए। एंड ये जो टू हंड्रेड रुपीज का टारगेट दिया गया है, इसका आप व्यू जो है मिड टर्म का रखिए, मिड टर्म के हिसाब से टारगेट दिया गया है। एंड मिड टर्म के अंदर आपको L&T फाइनेंस होल्डिंग्स जो है टू हंड्रेड रुपीज तक आता हुआ देखने को मिल सकता है। तो जरूर से L&T फाइनेंस होल्डिंग्स के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा, इसको एटलीस्ट आपने मिस आउट नहीं करना चाहिए। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Tata Steel limited. Tata Steel का जो शेयर प्राइस है वो वन हंड्रेड थर्टी फाइव रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड Tata Steel की तरफ से काफी बड़ी और एक काफी पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। Basically the Hindu business lines करके एक काफी जाना माना बिजनेस एनालिस्ट है and the Hindu business lines के अंडर जो है काफी जाने माने टेक्निकल और रिसर्च एनालिस्ट काम करते हैं। And the Hindu business lines की टीम ने जो है Tata Steel के शेयर के ऊपर में एक एक्यूमुलेशन कॉल शेयर किया है, यानी कि आप देखेंगे यहाँ पे टारगेट दिया गया है वन हंड्रेड ट्वेंटी एट रुपीस का, तो ये लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं वन थर्टी फाइव रुपीस से जो है Tata Steel का शेयर करेक्शन लेगा एंड वन ट्वेंटी एट रुपीस के लेवल्स पे आपको आता हुआ देखने को मिलेगा। एंड इन्होंने यहाँ पे क्लियरली कहा है कि वन ट्वेंटी एट रुपीस के ऊपर में आपको Tata Steel के शेयर को एक्यूमुलेट करना है, इस लेवल को मिस आउट नहीं करना है। तो वन ट्वेंटी एट रुपीस तक अगर आपको एक करेक्शन देखने को मिले Tata Steel के शेयर के अंदर में, तो डेफिनेटली वन ट्वेंटी एट रुपीस के आसपास में आपको Tata Steel के शेयर के अंदर में एंट्री लेनी है। काफी अच्छी वैल्यूएशन के ऊपर में आपको एक कंपनी का शेयर मिल जाएगा वन ट्वेंटी एट रुपीस के लेवल्स पे, एंड वहां से फिर आपके लॉन्ग टर्म में काफी ज्यादा अच्छे टारगेट्स बन जाएंगे। तो द हिंदू बिजनेस लाइंस की तरफ से क्लियरली एक एक्यूमुलेशन कॉल आ रहा है वन ट्वेंटी एट रुपीस के ऊपर में। तो Tata Steel का शेयर अगर आपको वन ट्वेंटी एट के आसपास में दिखे, आपने इस लेवल को मिस आउट नहीं करना है, छोटी क्वांटिटीज से ही सही, लेकिन वन ट्वेंटी एट रुपीस के लेवल से आप एंट्रीज बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। तो वेट कीजिए, Tata Steel को थोड़ा करेक्ट होने दीजिए एंड एक अच्छे प्राइस पॉइंट पे आपकी एक अच्छी एंट्री बनाइएगा। बाकी Tata Steel और साथ ही साथ में इससे पहले L&T फाइनेंस को कवर किया, इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहां पे आपको उसके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही दस स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे वीडियोस मैं डेली बेसिस पे ला करके देता रहूंगा। तो चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर।